हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला यार आप लोगों के, आप लोगों का बहुत प्यार मिला। एंड जिस भी बच्चे ने मुझे बोला था पीडीएफ के लिए, मैंने कोशिश की है कि सबको मैं मेल करके उसका रिप्लाई करूं और मैंने मोस्टली किया भी है। एंड I hope सबको जो पीडीएफ्स हैं वो मिल गई होंगी। ठीक है, UNIT 3 और UNIT 4 की जो पीडीएफ है वो यार आपको खुद बनानी होगी, क्योंकि वो मैं वो वीडियो मैंने लास्ट ईयर अपलोड की थी और उसकी पीडीएफ अभी मेरे पास नहीं है। ओके, तो इसमें हार्डली 30 से 40 मिनट आपको लगेंगे अगर आप वो जो पीडीएफ मतलब अपने नोट्स खुद बना सके तो UNIT 3 और UNIT 4 के। ठीक है, वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये जो वीडियो है ये बेसिकली सिर्फ एक SAMPLE PAPER नहीं है, इस वीडियो में मैं बहुत सारी चीजें डिस्कस करने वाला हूं। ठीक है, तो हम इसमें डिस्कस करेंगे कि आंसर को लिखना कैसे एक्चुअल में और कैसे 40 या 50 मार्क्स पूरे की पूरे लेके आने हैं भाई, है ना। जो मार्क्स हैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, ठीक है, और आसानी से आ जाएंगे। तो मैं डिस्कस करूंगा कि कैसे हम इसके अंदर स्कोर करेंगे। ओके, तो लिंक आपको अगर जो videos आपने अभी तक नहीं देखी हैं, जो UNIT 1 2 3 4 जो मैंने अपलोड करी है वो अगर आपने नहीं देखी है तो मैं रिकमेंड करूंगा आप प्लीज एक बार उनको जाके पहले देख लो, उसके बाद इस वीडियो पे आना, क्योंकि तब आपको ये वीडियो एकदम बच्चों की तरह लगेगी आसान। ठीक है, तो जिसने भी वो videos नहीं देखी है पहले वो देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है मैंने, वहां से आपको मिल जाएगा। और अब जो मैं डिस्कस करूंगा वो SAMPLE PAPER है, SAMPLE PAPER ही नहीं, इसमें बहुत सारी चीजें डिस्कस करेंगे। ठीक है, और एक चीज मैं आप लोगों से और रिक्वेस्ट करूंगा यार, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग जो है थोड़ी हेल्प करेंगे। तो right now we have 1463 subscribers, 1463 subscribers है। मेरा टारगेट है मैं आज इसको 1600 तक एटलीस्ट लेके जाऊं, 1600, 1600 तक हम इसको कंप्लीट करेंगे। अगर आप लोग चाहें तो हेल्प हो सकती है ऐसे, क्योंकि अगर आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में क्लास में शेयर करेंगे, एक क्लास में let's say अगर 20 या 25 बच्चे भी हैं और उसमें से 15 भी सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत बड़ी बात होगी यार, और ये सब्सक्राइबर जो है बहुत आसानी से आगे बढ़ जाएंगे। तो इस चैनल में आपको सिर्फ physical education ही नहीं, बहुत सारी चीजें मिलने वाली हैं। मैं सारी चीजें पढ़ाता हूँ, maths, physics, chemistry और बायो, social science, सारी चीजें। ठीक है, तो वो आपको बहुत, आपने videos अगर देखी नहीं है तो चैनल की जो हिस्ट्री है उसमें जाके देख लीजिए, बहुत सारी videos आपको मिल जाएगी। ओके, तो चलो अभी हम आज का जो SAMPLE PAPER है वो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले जो पार्ट ए है आपका, उस पार्ट ए में देखो जो 1 2 3 4 5 ये जो TOPICS दिए हैं, पहला जो टॉपिक है वो है हम्म पहला टॉपिक है वो है कम्युनिकेशनल स्किल्स। देखो इसमें से एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, इस वीडियो को पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूं। अगर आएगा तो मुश्किल से एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है, आधे नंबर, एक नंबर का, तो वो आपको इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है, तो आप इस यूनिट को स्किप कर सकते हैं। सेम ऐसे ही जो green skills है, इसमें से भी देखो एक भी क्वेश्चन नहीं आया हुआ है आपके SAMPLE PAPER में, तो यहाँ पे क्या होगा, आप इसको भी स्किप कर सकते हैं। अब बहुत सारे बच्चे होंगे जिन्होंने ये यूनिट पढ़ के बैठी होंगी, है ना, कम्युनिकेशनल स्किल्स 2, इसीलिए मैंने कम्युनिकेशन स्किल्स की जो वीडियो थी वो अपलोड नहीं करी। बहुत सारे बच्चों ने बोला था कि ये वाली वीडियोस भी अपलोड कर दो, बट मैंने नहीं की क्योंकि मुझे पता था यहाँ से एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। ओके, तो यहाँ पे देखो SELF MANAGEMENT SKILLS जो है इसमें से दो मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है जो एमसीक्यू है, ठीक है। फिर यहाँ पे जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जो शॉर्ट आंसर टाइप, जो आपको एक एक लाइन में दो दो लाइन में लिखने हैं वो आएंगे, ठीक है। तो यहां से टोटल चार क्वेश्चन आ रहे हैं भाई। उसके बाद जो आईसीटी स्किल्स जो है उसमें सेम ऐसे ही दो क्वेश्चन आएंगे, यहां से एक क्वेश्चन आएगा और टोटल तीन क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स जो है उसमें से भी दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन और टोटल चार क्वेश्चन उसमें से आने वाले हैं। हाँ, एक सेकंड। तो जिसने भी वो वीडियो नहीं देखी है, ठीक है, एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स वाली, तो वहां पे क्या होगा, ये वीडियो UNIT 3 और 4 का जो पार्ट है उसमें मैंने एक्सप्लेन की गई है और ये वीडियो मुश्किल से 10 या 15 मिनट में खत्म हो जाएगी, इतनी ज्यादा बड़ी है नहीं, तो आप वो वीडियो जरूर देखें, मैं आपको रिकमेंड करूंगा। ओके यार, वीडियो हो सकता है लंबी बन जाए क्योंकि ये वीडियो पूरा एकदम डिटेल है पूरे चैप्टर का, बेसिकली मतलब पूरे physical education का एकदम डिटेल में मैंने बनाया बनाया है पूरे कॉन्सेप्ट को। ओके, इसलिए हो सकता है ये वीडियो लंबी बन जाए, तो लेकिन आपको बोर नहीं होगा क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। नेक्स्ट देखो, अगर हम बात करें आपका जो स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स हैं उनके बारे में, तो ये जो यूनिट्स हैं, ये चारों यूनिट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने ये चारों की चारों यूनिट्स बहुत अच्छे से और डिटेल में एक्सप्लेन की गई है, वीडियोस लिंक में है, आप जरूर देखें, पहले उनको देखें फिर इस samplepaper पे आए, आपको बहुत अच्छा लगेगा और एकदम ऐसे लगेगा कि इतना आसान पेपर। ओके देखो, अब पहला जो यूनिट है आपका roles and responsibility of a physical activity facilitator, इसमें से छह मार्क्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, छह क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहां पे देखो, पहले तो यहां पे देखो 24 क्वेश्चन आपके आएंगे टोटल, जिसमें से आपको सिर्फ 20 क्वेश्चन करने हैं, मतलब चार क्वेश्चन आप छोड़ सकते हो। ओके, फिर यहां पे देखो छह क्वेश्चन आएंगे जो शॉर्ट आंसर जो होंगे ना, जो दो दो मार्क्स का एक क्वेश्चन है उसमें छह आएंगे, छह में से आपको ओनली चार क्वेश्चन करने हैं। फिर यहाँ पे देखो जो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है वो पांच क्वेश्चन आएंगे और पांच में से आपको सिर्फ तीन क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। अभी इनको डिटेल में समझेंगे हम। फिर यहाँ पे टोटल क्वेश्चन है पैंतीस और पैंतीस में से टोटल क्वेश्चन आपको 27 अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। आपको चॉइस मिल जाएगी वहीं पे। ओके, तो जो physical education facilitator उसमें से छह क्वेश्चन है, सेम ऐसे ही दो मार्क्स का उसमें से एक क्वेश्चन है और चार मार्क्स का उसमें से एक क्वेश्चन है। ये किस टाइप का क्वेश्चन होगा मैं वो भी डिस्कस करूंगा अभी। Okay, assessment and evaluation of the students, इसमें क्या है, छह मार्क्स का सेम वही एमसीक्यू आएगा, ठीक है। फिर दो मार्क्स के दो क्वेश्चन है और फिर यहाँ पे दो मार्क्स के दो क्वेश्चन है, चार चार नंबर वाले। ओके, तो टोटल यहां से दस क्वेश्चन है। This unit is very important, assessment and evaluation. देखो मैंने स्पेशली इस पे एक वीडियो बनाई है अलग से, UNIT 3 और 4 में कंबाइन नहीं किया क्योंकि वो यूनिट्स क्या है आराम से हो सकती हैं, तो वो छोटी छोटी यूनिट्स को मैंने कंबाइन कर दिया। लेकिन यहां पे मैंने इसको कंबाइन नहीं किया क्योंकि मुझे पता है ये यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है, अकेली यही यूनिट दस क्वेश्चन की आ रही है। ओके।
नेक्स्ट देखो FREE PLAY. FREE PLAY जो कॉन्सेप्ट है सेम उसमें से छह क्वेश्चन है, <clears throat> फिर उसमें से एक मार्क्स का एक क्वेश्चन और चार मार्क्स का भी एक क्वेश्चन आएगा। ओके, तो यहां से टोटल आठ जो क्वेश्चन है वो आपके बन जाएंगे। फिर यहाँ पे इन्वेंट्री मैनेजमेंट वाली जो है यूनिट है, इसमें से छह मार्क्स के अगेन एमसीक्यू, फिर दो मार्क्स के शॉर्ट क्वेश्चंस और एक नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन, तो टोटल नौ क्वेश्चन। तो ऐसे करके आपके टोटल थर्टी फाइव क्वेश्चन बनेंगे, लेकिन उसमें से सिर्फ आपको सत्ताईस क्वेश्चन करने हैं और यहाँ पे जो चॉइस होगी वो आपको क्वेश्चन के अंदर पता चल जाएगी। ओके, तो ये तो था हमारा एग्जाम पैटर्न कि हमें कैसे एग्जाम पैटर्न देखने को मिलेगा एग्जाम के अंदर। ओके, तो अब हम बात करेंगे कि हम क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है, और क्या-क्या क्वेश्चंस हमें देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं निकालता हूं आपका samplepaper. और भी अगर आपको कोई डाउट आए तो आप मुझे आ, मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा। एक बच्चे ने मुझसे क्वेश्चन पूछा भी था एरोबिक और एनारोबिक वाला, मैंने उसको तुरंत वहीं पे कमेंट्स के अंदर ही रिप्लाई दे दिया, ठीक है। आपके जो कमेंट्स है वो बहुत वैल्यूएबल है मेरे लिए। तो अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, क्योंकि एक लाइव क्लास होगी पंद्रह तारीख को, that class will be very helpful for the student. जिसका जो भी डाउट होगा आप उस क्लास में पूछ लेना, ठीक है। जब तक आपके डाउट क्लियर नहीं होंगे तब तक वो लाइव क्लास बंद नहीं करेंगे हम, ओके, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं और एक भी क्वेश्चन हम छोड़े ना एग्जाम के अंदर, ओके। तो देखो यहां से PHYSICAL ACTIVITY TRAINER जो सब्जेक्ट है आपका, उसका सेम हम बात करते हैं पहला क्वेश्चन जो इसका पैटर्न है वो देख देख लिया हमने किस टाइप के कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। नाउ अब यहां पे देखो जनरल इंस्ट्रक्शंस है, एक बार सबको पढ़ लीजिए आप, ठीक है, समझ में वैसे आ जाएगा सबको। तो total this paper consist of 21 question in two sections, दो 21 क्वेश्चंस है बेसिकली, दो सेक्शंस में डिवाइडेड है। सेक्शन ए जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो सेक्शन ए है वो आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, मतलब उसमें आपको एमसीक्यू मिलेंगे, टिक मार्क करना है। सेकंड जो सेक्शन मिलेगा वो आपको क्या है, रिटर्न है बेसिकली, सब्जेक्टिव। ओके, now हम आते हैं सीधा क्वेश्चन नंबर वन पे। हम यहां पे देखो एक चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि यहां पे हम सिर्फ ये डिस्कस नहीं करेंगे कि आंसर बेसिकली है क्या, हम बहुत सारी चीजें डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। मैं एक samplepaper की वीडियो लगाऊंगा ताकि हम सब लोग क्या करें इनको आ, अब पहले कुछ इसमें क्या है आंसर भी दे रखे हैं, ठीक है। तो पहले हम samplepaper की एक वीडियो लगाएंगे, उसके बाद ये रहा क्वेश्चन पेपर, हाँ ठीक है, ओके। नाउ यहां पे देखिए आप आ, जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, अब ये जो क्वेश्चन नंबर वन है बेसिकली यहां पे आपको मिल जाएगा क्या, पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन फटाफट से रीड करो और हम इसका आंसर फटाफट से देखेंगे कि क्या होने वाला है, ठीक है। इसमें क्या होगा, आप लोग भी सोचेंगे कि भाई क्या इसका आंसर हो सकता है, फिर मैं इसका आंसर डिस्कस करूंगा। ओके, तो देखो पहला क्वेश्चन है, SELF MANAGEMENT SKILL से आया है ये क्वेश्चन, ठीक है, और आईसीटी स्किल्स, ENTREPRENEURSHIP SKILLS, ये तीन है बेसिकली, क्योंकि तीन ही यूनिट आ रही है आपकी, ठीक है। और जिसने GREEN SKILLS की है और कम्युनिकेशन स्किल वो नहीं आ रहा है यार, वहां से क्वेश्चन नहीं आएगा। ओके, यहाँ पे दिया हुआ है देखो। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर वन का पहला part, Anita works hard, Anita बहुत मेहनत करती है to get a scholarship at the end of year. देखो स्कॉलरशिप कब मिलती है, स्कॉलरशिप यहाँ पे क्वेश्चन का मतलब समझें आप, क्योंकि अगर आप एक एक क्वेश्चन का मतलब समझेंगे ना तो इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आएगा ना तो उसका जवाब दे पाओगे। इसलिए मैंने बोला ये सिर्फ एक samplepaper नहीं है, ये पूरा एकदम सार है एक टाइप से, भगवत गीता टाइप समझ लो आप physical education की, ठीक है। तो यहाँ पे देखो Anita works hard to get a scholarship at the end of year. अब जब एंड ऑफ द ईयर मान लो स्कॉलरशिप मिलनी है, what type of motivation is, अब उसका किस टाइप का मोटिवेशन होता है, इंटरनल होगा, एक्सटर्नल होगा, both internal external, not any specific type of motivation. देखो आंसर जल्दी से बताइए क्या होगा क्या नहीं होगा, फटाफट से नोट कर लो अपने उसके अंदर, ठीक है, कॉपी में या फिर एक कॉपी पेन लेके बैठना, क्योंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको मिलेंगे। ओके, अब यहाँ पे बहुत सारे लोग बोलेंगे both internal and external, the answer is internal. Why internal, मैं उसका आंसर बताऊंगा कि भाई ये इंटरनल क्यों है। देखो ध्यान से सुनो, सबसे पहली बात जो स्कॉलरशिप मिलनी है वो तो साल के एंड में मिलनी है, ठीक है। और जो मैंने वीडियो में डिस्कस किया था कि जो मोटिवेशन होता है वो क्या होता है, डे बाय डे के हिसाब से भी होता है, एक एक्सटर्नल मोटिवेशन भी होता है जो बाहर से आपको देता है और वो टेम्परेरी होता है, है ना। मैंने बताया था वीडियो में कि एक्सटर्नल क्या है, टेम्परेरी है, और इंटरनल क्या है, परमानेंट है। अगर आपको अंदर से मोटिवेशन आ रहा है ना, that is permanent. तो टेम्परेरी मोटिवेशन थोड़े दिन के लिए रहता है, लेकिन उसको स्कॉलरशिप कब मिलनी है, साल के एंड में। तो क्या वो टेम्परेरी मोटिवेशन से स्कॉलरशिप ले सकती है? स्कॉलरशिप मतलब फर्स्ट आना है उसको, ये मान के चलो आप। तो अब बताओ क्या वो फर्स्ट सिर्फ एक दिन पढ़ने से आ सकती है, पांच दिन पढ़ने से आती है, दस दिन पढ़ने से आ सकती है? नहीं, उसको पूरी साल मेहनत करनी पड़ेगी तब जाके वो फर्स्ट आ पाएगी, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, जो एक्सटर्नल मोटिवेशन है वो टेम्परेरी होता है, आंसर will be internal. समझ में आया इंटरनल क्यों? क्योंकि इंटरनल क्या है, उसको रेगुलर चाहिए, डे हर दिन मोटिवेशन चाहिए, हर दिन वाला मोटिवेशन परमानेंट चाहिए, और वो परमानेंट मोटिवेशन खुद अंदर से आता है। एक्सटर्नल टेम्परेरी, किसी को किसी का वीडियो सुन लिया, ठीक है, किसी का लेक्चर सुन लिया जो मोटिवेशनल लेक्चर हो, तो वो नहीं हो पाएगा। ओके, तो यहां पे क्या होगा, आंसर इज इंटरनल। समझ में आया क्यों? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाएगा second question, managing stress is about making. अगर हम किसी स्ट्रेस को मैनेज कर रहे हैं, अब देखो स्ट्रेस मैनेजमेंट वाली उस यूनिट में मैंने क्लियरली बताया हुआ है ये, ठीक है। ये देखो ये जितने भी है ना, ये सब आपको आंसर्स वहां मिलेंगे, तो अगर आपने videos नहीं देखी है वो फटाफट से आप देख लीजिए। देखो यहाँ पे।
Managing stress is about making, जब स्ट्रेस को जो मैनेज करते हैं वो किस बारे में होता है? प्लान टू विजिट साइकोलॉजिस्ट, क्या हम साइकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं स्ट्रेस मैनेजमेंट करने के लिए? उसके बाद plan to develop emotional stability, क्या हम खुद इमोशनल स्टेबल होते हैं तब हम स्ट्रेस मैनेजमेंट करते हैं? या फिर plan to be able to cope up effectively daily pressure और plan to fun with the trip. ध्यान से सुनना क्वेश्चन का मतलब क्या है। Managing stress is about, managing stress किस बारे में होता है? अच्छा एक बात बताओ, क्या आपको स्ट्रेस जो है वो स्ट्रेस होता क्या है? सबसे पहले तो वही सेम वही डिमांड और थ्रेट जो होती है वही स्ट्रेस होता है। वीडियो देख लेना एक बार, है ना, समझ में आएंगी चीजें। तो डिमांड और थ्रेट जो होता है वो क्या होता है? स्ट्रेस होता है, है ना। तो अब देखो यहाँ पे जो स्ट्रेस मैनेजमेंट है वो कैसे हम करेंगे? हम करेंगे किस, देखो साइकोलॉजिस्ट के पास जाएंगे तो थोड़ी देर के लिए स्ट्रेस मैनेज हो जाएगा, हर पांच दस फिर दस दिन बाद फिर से स्ट्रेस, ठीक है। तो ये ऑप्शन गलत हो गया। Plan to develop emotional stability, हम प्लान तो कर रहे हैं इमोशन को स्टेबल करने के लिए, लेकिन वो क्या है, इमोशनल इंटेलिजेंस को मैनेज करना होता है, स्ट्रेस को मैनेज करना नहीं। तो यहां पे क्या होगा, तीसरा ऑप्शन देखो, plan to be able to cope up effectively daily pressure, yes this is the answer. जो डेली का जो प्रेशर होता है ना उसको हैंडल करना ही स्ट्रेस मैनेजमेंट है। अब स्ट्रेस क्या है, दिन में बहुत बार ऐसी सिचुएशन आती है तब लोगों को स्ट्रेस होता है, तो अगर वो डेली प्रेशर को और डेली रूटीन का जो अपना जो शेड्यूल है उसको सुधार ले, उस, उसको बैलेंस कर ले, तो उसका स्ट्रेस ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, मैनेज हो जाएगा। ओके, तो plan to fun trip, basically fun तो अब ट्रिप तो आप हर रोज नहीं जा सकते, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, ट्रिप भी क्या है, टेम्परेरी है, हमें यहाँ पे परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए। तो ट्रिप भी क्या है, टेम्परेरी है, कुछ दिन बाद गए, फिर एक महीने एक साल बाद गए, तो वो टेम्परेरी है, तब टेम्परेरी स्ट्रेस मैनेजमेंट होगा। यहाँ पे परमानेंट स्ट्रेस मैनेजमेंट करना है तो डेली प्रेशर को हैंडल करना पड़ेगा, मतलब डेली अपने आप को इंप्रूव करना पड़ेगा। ओके, ऑल राइट, नेक्स्ट देखो, next question is question number three. Question number three है, which of the following is a valid file extension of the notepad। ये यूनिट मैंने अपलोड नहीं की है, ध्यान रखना, मैं आपको बताता हूं, आईसीटी वाली मैंने यूनिट अपलोड नहीं की है, ठीक है। अगर आपको चाहिए तो मैं कर दूंगा, वैसे इतना कुछ खास आएगा नहीं इस यूनिट में से, एक आध क्वेश्चन होगा वो हम वैसे ही सॉल्व कर लेंगे। ओके, नाउ क्वेश्चन को समझना, which of the following is a valid extension of notepad notepad file. जो नोटपैड फाइल होती है उसका एक एक्सटेंशन बताना है। डॉट जेपीजी क्या होता है, ये इमेज फाइल होती है भाई। डॉट डीओसी ये पीडीएफ की फाइल होती है। डॉट टीईएक्सटी पोस्ट स्टार्ट्स, ठीक है, ये मुझे भी नहीं पता क्या होता है। डॉट टीएक्सटी, हाँ ये मुझे पता है, ये किसकी होती है, नोटपैड की होती है, डॉट टीएक्सटी। जब आप ध्यान से देखना नोटपैड की किसी फाइल को सेव करोगे तो उसके एंड में क्या लगता है, डॉट टीएक्सटी, है ना। ये बेसिकली क्या है, फाइल एक्सटेंशन है। फाइल एक्सटेंशन क्या होता है कि जब हम किसी को सेव करते हैं तो उसके एंड में जो उसका जो एड्रेस है वो लगता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, डॉट जेपीजी क्या होता है, इमेज का एड्रेस है, ठीक है। डॉट डीओसी जो पीडीएफ में अभी खोली हुई है इसका एड्रेस है, ठीक है। उसके बाद डॉट टीएक्सटी ये नोटपैड का है। ओके।
नाउ फिर देखें आगे फोर्थ वाला। फोर्थ वाला जो है shortcut key to open a find dialog box. Shortcut key क्या होती है? Shortcut key to open a find dialog box. देखो कंट्रोल प्लस वी पेस्ट होता है, ये मुझे पता है शॉर्टकट है। कंट्रोल प्लस एफ फाइंड होता है किसी चीज को ढूंढना। Control plus H Z, control plus Z क्या होता है? अंडू करना किसी भी चीज को। जैसे वर्ड फाइल में आपने कोई गलत वर्ड टाइप कर दिया, कंट्रोल प्लस जेड टाइप करोगे वो वापस से मिट जाएगा। तो control plus H is the answer, जो क्या करेगा, किसी भी डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए आता है। ओके, नाउ नेक्स्ट देखो, Ajit has a sweet outlet. ध्यान से सुनना क्वेश्चन को। अजीत है एक, उसके पास एक स्वीट आउटलेट है। स्वीट आउटलेट मतलब मिठाई की दुकान समझ लो आप। He pays his employee on the first of every month. He pays his employee on the first of every month. हाँ, महीने के हर पहली तारीख को अपने एम्प्लॉय को वो क्या करता है, अपने एम्प्लॉय को सैलरी देता है। तो वो क्या कर रहा है? क्या वो नया प्रोडक्ट बना रहा है? क्रिएट्स अ न्यू प्रोडक्ट? नहीं। क्या वो नया प्रोडक्ट बना रहा है? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या वो बिजनेस को मैनेज कर रहा है? यस, हो सकता है, क्योंकि हर बंदे को हर एक तारीख को सैलरी दे रहा है तो बिजनेस, अब वो उसका जो आदमी है, मतलब जो वो जो वर्कर है वो छोड़ के नहीं जाएगा, तो उसका बिजनेस आगे चलता रहेगा। फिर टेक रिस्क, क्या वो सैलरी देकर रिस्क ले रहा है? बिल्कुल नहीं भाई, अगर वो काम कर रहा है उसके लिए तो सैलरी तो देनी पड़ेगी। मार्केटिंग, क्या अपने बंदे को वो सैलरी दे रहा हो मार्केटिंग कर रहा है? जी नहीं, वो मार्केटिंग थोड़ी कर रहा है, ठीक है। तो वो क्या कर रहा है, वो अपने बिजनेस को मैनेज कर रहा है। समझ में आई बात? ओके, नेक्स्ट देखते हैं आप। ये जो क्वेश्चंस है ना, ये सारे के सारे क्वेश्चंस बहुत इजी हैं, अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे ना तो आराम से हो जाएंगे। ओके, नाउ देखो, Chetan decides to sell her company tyres in Sri Lanka. Chetan है एक आदमी, ठीक है, वो क्या करता है, वो डिसाइड करता है, वो टायर बनाने की उसकी कंपनी है और वो डिसाइड करता है कि मैं इस कंपनी के टायर बना के श्रीलंका में बेचना चाहता हूं। It does not sell any, it does not sell and she has a loss. Chetna, sorry Chetan नहीं यार, ये चेतना है। <laughs> चेतना, चेतना डिसाइड करती है, मैंने ध्यान से पढ़ा नहीं हूं, ठीक है, तो आप ऐसी गलतियां ना करें, चेतना को चेतन ना बनाए। तो यहां पे क्या होगा, चेतना को लॉस हो गया, ठीक है, इट डज नॉट सेल, अगर उसने मतलब अगर वो सेल नहीं किए और उसको लॉस हो गया। She apologise to the people, और वो लोगों से माफी मांगती है। She says she will plan better next time. तो वो क्या करेगी, देखो सिंपल सी बात है, चेतना ने क्या किया, टायर बनाती है और वो श्रीलंका में टायर बेचना चाहती थी, लेकिन किसी कारण से टायर बेच नहीं पाई और उसकी कंपनी को लॉस हो गया, तो उसका माल बिका नहीं, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे क्या होगा, फिर उसने लोगों से माफी मांगी कि जिस भी जिस भी लोगों ने उसकी कंपनी में पैसा लगाया था उससे उन्होंने माफी मांगी कि सॉरी मुझसे गलती हो गई, लेकिन मैं नेक्स्ट टाइम बहुत अच्छे से काम करूंगी। ओके, नाउ अब उसने क्या किया, takes responsibility for your mistakes, yes बिल्कुल सही, उसने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो मिस्टेक की थी उसको मान लिया, यस बिल्कुल मान लिया। थिंक बिफोर मेकिंग डिसीजन, क्या उसने डिसीजन बनाने से पहले सोचा, ऐसा तो कुछ है नहीं क्वेश्चन में। डज नॉट गिव अप, क्या उसने गिव अप नहीं किया? नहीं भाई, गिव अप तो कर ही दिया, क्योंकि जब गलती मान ली तो गिव अप हो गया। इज क्रिएटिव, क्या इसका आइडिया क्रिएटिव था? बिल्कुल नहीं, अगर क्रिएटिव होता तो वहां पे श्रीलंका में सप्लाई हो ही जाती है ना। तो this was the answer. Next question देखो, अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 2 है, answer any 5 out of the given questions. 5 question हमें ट्राई करने, मतलब आंसर देना है, कोई भी 6 क्वेश्चन दे रखे होंगे। The standard duration of assembly should be, जल्दी से बताओ क्या होना चाहिए। मैंने वीडियो में बिल्कुल जिस जिसने वीडियो देखी थी वो बता पाएगा कि किस क्या होता है स्टैंडर्ड असेंबली का ड्यूरेशन। बिल्कुल सही आंसर इज 15 टू 20 मिनट, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? 15 से 20 मिनट होता ही है। ओके नाउ नेक्स्ट देखो, देखो जिसने भी वीडियोस देखी है ना, मैं गारंटी देता हूं वो एकदम बच्चों की तरह क्वेश्चन सॉल्व कर रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, the word access comes from the Latin accidere where which means, जो वर्ड एक्सेस है आपका, जो वर्ड एक्सेस एसेस है, एसेस, एक्सेस नहीं एसेस, एक सेकंड, जो वर्ड एसेस है basically okay comes from Latin accidere where which means assess जो वर्ड है, जो असेसमेंट जो होता है ना, वहां से ये वर्ड लिया हुआ है। असेसमेंट किससे बना है? एसेस से बना है। तो एसेस का मतलब होता है टू कम फर्स्ट, पहले आना, बिल्कुल नहीं, जीतना बिल्कुल नहीं, स्कोर करना बिल्कुल, स्कोर तो FREE PLAY वाली एक्टिविटी का वर्ड लिया हुआ है, ये भी वहीं पे लिया हुआ है, विन वाला भी। तो answer will be to beside, उसके बाजू में बैठना। अब ये हम इसको कैसे पता लगाएंगे? देखो एसेस वर्ड कहां से, जो असेसमेंट है वो कहां से आया? एसेस से। तो असेसमेंट में टीचर करता क्या है? बच्चों को सिखाता है, और बच्चों को कैसे सिखाता है? उसके साइड में बैठ के। आपने देखा होगा टीचर बहुत बार आपकी बेंच पे आ, मतलब साइड में आपके आके बैठ जाती है क्लास में, है ना। तो वहां से ये कॉन्सेप्ट है। असेसमेंट का मतलब क्या होता है? जब टीचर आपके साइड में आके बैठ जाए, वो क्या है, आपको सिखा रही है बेसिकली, या सिखा रहा है, है ना। तो वो भी एक फॉर्म, असेसमेंट का फॉर्म है, असेसमेंट का एक टाइप है। ओके नेक्स्ट देखो, formula of body mass index. मैंने बिल्कुल बोला था कि स्टार मार्क कर लो इसको, यहां से एक क्वेश्चन जरूर आएगा और यहां से एक क्वेश्चन न्यूमेरिकल टाइप भी आ सकता है, ठीक है। मैंने एक एग्जांपल देके भी बताया था आपको UNIT 2 में, ठीक है। यूनिट देखी है, मतलब जो वीडियो देखी है तो आप समझ पाएंगे इसको। The formula of body mass index, BMI की फॉर्मूला क्या होता है? Weight in KG, height in square inch, बिल्कुल गलत, इंच में तो हाइट थी नहीं, हाइट किसमें थी? मीटर में थी। तो यहाँ पे वेट इन, एक सेकेंड एक सेकेंड, हम्म अब देखिए वेट बाई हाइट का स्क्वायर, इतना पता है नीचे हाइट का तो स्क्वायर था, लेकिन हाइट किसमें थी? मीटर में थी, तो आंसर विल बी बी। अब यहाँ पे देखो नीचे हाइट तो है, मीटर में भी है, लेकिन स्क्वायर नहीं है, तो यहाँ पे वेट है, हाइट है, लेकिन इंच में है, तो ये आंसर क्या होगा इसका answer? Option number B will be the answer. Okay next question देखते हैं आप।
आई होप आपको वीडियो समझ में आ रही होगी, ठीक है। Okay, when the play is planned, okay ध्यान से सुनना इस क्वेश्चन को। When the play is plan, planning कब आती है भाई? प्लान वर्ड समझते ही अब बहुत सारे लोगों ने आंसर पता चल गया होगा। Conducted step by step particular way it becomes. मैंने वीडियो में बताया था जहां पे प्लान आ जाए, ठीक है, प्लानिंग आ जाए तो क्या है भैया, स्ट्रक्चर्ड प्ले है। सिंपल सी बात है भाई, जहां पे प्लान है, कोई चीज हम पहले से डिसाइड कर रहे हैं तो स्ट्रक्चर है। Okay, league tournament, IPL tournament नहीं, ऑप्शन बिल्कुल ही वाहियात दे रखे हैं, कुछ तो ऐसे देते जो सिमिलर होते, है ना। नेक्स्ट देखते हैं, चलो। इन्वेंट्री रेफर्स टू, अब यहाँ पे इन्वेंट्री की डेफिनेशन है। बेसिकली मैंने वीडियो में क्लियरली बताया हुआ था कि इन्वेंट्री का मतलब क्या होता है, तो जिसने वीडियो देखी होगी वो आराम से समझ पाएगा। स्पोर्ट्स गुड्स बिल्कुल नहीं, मटेरियल स्टॉक, मटेरियल स्टॉक बिल्कुल यस, ठीक है, फ्री इनफ्रीक्वेंट स्पोर्ट गुड्स नहीं, स्पोर्ट्स किट बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे इन्वेंट्री का मतलब क्या होता है? इन्वेंट्री का मतलब ही होता है जो भी हमारे स्कूल में जो स्पोर्ट्स के इक्विपमेंट्स रखे होते हैं उनको, उनका जो स्टॉक है that is known as inventory. उनको एक जगह जमा करके रखना वही इन्वेंट्री है। उसी को तो मैनेज करते हैं, उसी को तो हम क्या करते हैं, मैनेज करते हैं। इन्वेंट्री मैनेजमेंट जो यूनिट है, इसीलिए उसका नाम इन्वेंट्री मैनेजमेंट है। ओके, नेक्स्ट देखो, which of these is true, इसमें से कौन सा सही है हमें वो बताना है। देखो, basket is use for throwing and target practice. जो बास्केट है, अब ये बास्केट का मतलब बाल्टी मत समझ लेना, यहाँ पे बास्केट का मतलब होता है बास्केटबॉल वाली जो रिंग होती है वो, ठीक है। Basket is use for throwing and target practice बिल्कुल हो सकता है। अगला ऑप्शन पढ़ते हैं, inventory can be done only with the software, बिल्कुल वाहियात बात है, इन्वेंट्री सॉफ्टवेयर के साथ कैसे हो सकती है, है ना। Budget is the part of inventory management. Okay, मैंने ना वीडियो में एक चीज बताई थी कि यहां से क्वेश्चन जरूर आएगा। देखो तो बजट देखो ऑप्शन में ही पूछ लिया है ना, तो budget is the part of inventory management. जी नहीं, बजट इन्वेंट्री मैनेजमेंट का पार्ट नहीं है, क्योंकि हम बजट को मैनेज थोड़ी करते हैं, है ना, हम तो स्पोर्ट्स इक्विपमेंट को मैनेज करते हैं। Okay, inventory is not a part of job role of physical education teacher. जो इन्वेंट्री होती है is not the part of job role of physical education teacher. अब यहां पे ध्यान से सुनना, यहां पे बच्चे कंफ्यूज होंगे, ठीक है, यहां पे क्या होंगे, बच्चे कंफ्यूज होंगे। कैसे? क्योंकि उनको दो ऑप्शन सही लगने लगेंगे। अब यहां पे देखो ध्यान से, basketball is use for throwing and target practice, ये बिल्कुल सही लग रहा है, ठीक है, बास्केट जो होती है। उसके बाद inventory is not the job role, अब यहां पे ट्रू पूछा इसने, ट्रू, अब क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, अब यहां पे ट्रू पूछा, ट्रू मतलब कौन सा सही है। Inventory is not the job role, क्या इन्वेंट्री जॉब रोल नहीं है? बिल्कुल गलत भैया, इन्वेंट्री तो जॉब रोल है उसका, तो ये ऑप्शन सही नहीं है। मतलब अगर यहां पे यस होता, inventory is the part of job role, तो ये सही होता, लेकिन यहां पे नॉट है तो गलत हो जाएगा भाई, उसका तो पार्ट होता है वो इन्वेंट्री मैनेजमेंट। ओके, तो यहां पे क्या होगा, समझ में आया क्वेश्चन कैसे घुमाया हुआ है। ओके, नेक्स्ट देखो।
Answer any five out of the given six question. अब ये जो सिक्स छह क्वेश्चन है इसमें से कोई भी पांच का आंसर हमें देना है। देखो पहला, which of these are not a type of activity which is conducted by the physical activity facilitator. इनमें से कौन सी एक्टिविटी ऐसी है जो PHYSICAL ACTIVITY जो फैसिलिटेटर है वो नहीं कराता है, हमें वो बताना है। कौन सी एक्टिविटी ऐसी है जो PHYSICAL ACTIVITY जो ट्रेनर होता है वो नहीं कराता है। फटाफट से बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए फटाफट से, फटाफट से बताओ इनमें से कौन सा ऐसा है जो PHYSICAL ACTIVITY फैसिलिटेटर है वो नहीं करवाता है। हम्म, क्या वो सर्विस प्रोग्राम कराता है, क्या वो इंटरम्यूरल प्रोग्राम कराता है, क्या वो एक्स्ट्रा म्यूरल प्रोग्राम कराता है? लेकिन आपको इनके लिए पहले पता होना पड़ेगा कि ये होते क्या है। मैंने वीडियो में क्लियरली बताया था इंट्राम्यूरल क्या होते हैं, जो आपके जो स्टेट होता है खुद का जो इंटरनल कॉम्पिटिशन्स होते हैं, मतलब कंपटीशन नहीं, इंटरनल जो टीम गेम्स होते हैं वो, क्या वो PHYSICAL ACTIVITY जो टीचर होता है physical education का वो कराता है? बिल्कुल सही। उसके बाद क्या वो एक्स्ट्रा म्यूरल प्रोग्राम कराता है जब आपकी टीम कहीं बाहर जाती है कंपटीशन करने के लिए, क्या physical education का टीचर आपके साथ जाता है? बिल्कुल सही, तो वो ये भी काम करवाता है। क्या वो सर्विस प्रोग्राम करवाता है? बिल्कुल सही, वो भी कराता है। इंटरसेक्टिंग प्रोग्राम वो नहीं कराता, ठीक है, the answer is intersecting program वो नहीं कराता है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। ओके, तो videos अगर नहीं देखी है तो जरूर देखिए, वहां पे आपको सारे कॉन्सेप्ट ये मिल जाएंगे जो भी दिए हुए हैं। नेक्स्ट देखो, health related fitness. Health related fitness can be access assessed by measuring the following abilities. जो हेल्थ रिलेटेड फिटनेस होते हैं, हेल्थ रिलेटेड फिटनेस क्या होता है भाई, मैंने बताया हुआ है वीडियो में। हेल्थ रिलेटेड फिटनेस कौन कौन से हैं, fitness can be assessed by measuring the following abilities. कौन सी एबिलिटीज को हम मेजर करेंगे तो हेल्थ रिलेटेड फिटनेस आएगा। The answer is aerobic. ये एक बच्चे ने मुझसे क्वेश्चन भी पूछा था डाउट्स के अंदर कमेंट्स में, तो देखो उसका आंसर यहाँ पे हमें मिल गया। एरोबिक जो होता है वो हेल्थ रिलेटेड फिटनेस है। एक्शन बैलेंस कोऑर्डिनेशन ये क्या है, स्किल है भाई, ये स्किल बेस्ड है, ये हेल्थ बेस्ड है, ठीक है। नेक्स्ट, इसलिए मैंने आपको पहले बोला कि अगर जिसने वीडियो नहीं देखी है प्लीज एक बार videos देख लो सारी की सारी। मैंने चार videos अपलोड करी हैं, चारों की चारों अगर देख लोगे तो ये क्वेश्चन आपको बच्चों की तरह लगेंगे कि ये भी कोई क्वेश्चन है। ओके नेक्स्ट, और एग्जाम में भी यही होगा देखना। Okay, assessment is the process deployed to. Assessment एक ऐसा प्रोसेस है वो जो अप्लाई किया जाता है बच्चों के ऊपर जब टीचर सिखाती है तो वो किस वजह से अप्लाई किया जाता है। पहला, अंडरस्टैंड स्टूडेंट लर्निंग, बिल्कुल सही। अंडरस्टैंड टेस्ट का पैटर्न, बिल्कुल गलत, टेस्ट का पैटर्न थोड़ी अप्लाई करना है, ठीक है। अंडरस्टैंड स्पोर्ट्स कल्चर, स्पोर्ट्स कहां से आ गया इसमें। अंडरस्टैंड टीम बिल्डिंग प्रोसेस, हाँ ये हो सकता है, ठीक है, बट एग्जैक्ट जो आंसर आएगा वो आएगा स्टूडेंट की लर्निंग। अगर स्टूडेंट की लर्निंग ठीक है तो ये तीनों चीज अपने आप हो जाएंगी। ओके, तो यहां पे क्या आएगा, answer will be A. Next, video को ना पॉज कर लिया करो जब आंसर अपना खुद का पहले बनाया करो, उसके बाद फिर आंसर देखा करो। ओके, नेक्स्ट देखो, हम्म, sports is played as per, जो स्पोर्ट्स है, sports is played as per, sports is played as per, एक सेकंड, हाँ, स्कूल रूल्स, जो स्पोर्ट्स होता है वो किसके बेसिस पे खेला जाता है? Sports is played as per, सबसे पहला क्या स्कूल के जो रूल्स होते हैं वो नहीं। अब यहाँ पे ना मैंने क्लियरली डेफिनेशन बताई थी जो UNIT 3 है उसमें FREE PLAY के बीच में, स्पोर्ट और गेम के बीच में डेफिनेशन पहले ही दो मिनट चार पांच मिनट में बताया हुआ है, तो जरूर देखना, ठीक है। तो आंसर इज यूनिवर्सल रूल्स पे स्पोर्ट्स खेला जाता है, क्योंकि स्पोर्ट्स क्या है, नेशनल भी इंटरनेशनल भी, हर जगह जो है वो स्पोर्ट्स खेला जाता है। और FREE PLAY और गेम क्या होता है, अपने खुद की मर्जी से बनाया जाता है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, जो स्पोर्ट्स खेला जाएगा वो किसके उससे, यूनिवर्सल रूल के बेसिस के ऊपर। ओके, नाउ नेक्स्ट देखते हैं, देखो Roman rings vaulting, Roman rings vaulting horse parallel bars are term related to, है क्या ये, ठीक है, हमें ये बताना है, है क्या ये। देखो Roman rings, vaulting horse, parallel bars, मैंने आपको बोला था कि या तो आपको एक एग्जाम्पल पूछ लेंगे और या फिर आपको गेम का ना, उसका पर्टिकुलर स्पेसिफिक नाम दे देंगे और उसका एग्जाम्पल पूछेंगे। पैरेलल बार्स कहाँ होता है, अब देखो रोमन रिंग्स कुछ होंगे जिसको रोमन रिंग समझ में नहीं आएगा, वॉल्टिंग हॉर्स भी समझ में नहीं आएगा, फिर पैरेलल बार्स आ गया। पैरेलल बार्स क्या होता है जानते हैं आप? पैरेलल बार्स होता है जहां जैसे आप पार्क में जाते हो, आपने देखा होगा ऐसे दो पैरेलली दो दो आ, खड़े रहते हैं, मतलब डंडे खड़े रहते हैं वो, है ना, डंडे मतलब जो दो, दो बार लगी होती है पैरेलली, तो उसको हम बोलते हैं पैरेलल बार्स। अब वो कहाँ पे आती हैं, वो आती हैं, क्या वो हॉर्स राइडिंग में उसका कोई इस्तेमाल है? नहीं, जिम्नास्टिक्स में आती है भाई, बिल्कुल सही है ना। ऑब्स्टिकल रेस नहीं, ऑब्स्टिकल रेस में नहीं आती। ओके, तो आंसर इज जिम्नास्टिक्स, उसके अंदर हमने देखा है पैरेलल बार्स। अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा है पैरेलल बार्स क्या होती है, मैं आपको दिखाता हूं, देखो एक सेकेंड, इसको मिटा देते हैं, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूं कैसी होती है पैरेलल बार्स। पैरेलल बार्स देखिए, पैरेलल बार्स ये होती हैं, ये देखो, ये जिम्नास्टिक्स में लगे हुए हैं, look these are the parallel bars, तो ये जिम्नास्टिक्स में यूज हो रही हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, चलो एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, कहाँ चली गई पीडीएफ? हम्म, ओके, हम्म, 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 ठीक है। नेक्स्ट देखो, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट और प्रॉप्स शुड बी, जो स्पोर्ट्स इक्विपमेंट होते हैं और जो प्रॉप्स होते हैं वो क्या होने चाहिए, शुड बी, सबसे पहली बात जल्दी बताइए, फटाफट से सोचिए क्या होने चाहिए। जो स्पोर्ट्स इक्विपमेंट होते हैं और जो प्रॉप्स होते हैं वो किसके बेसिस पे होने चाहिए, वो एज अप्रोप्रिएट होने चाहिए। किसके बेसिस पे? एज के बेसिस पे होने चाहिए। ओके, Now from good brand, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि ब्रांड ही अच्छी हो। यूनिवर्सल डिजाइन, देखो ब्रांड अच्छी होना नॉर्मल बात है, मतलब होना चाहिए, बट हमें क्वेश्चन के हिसाब से देखना है। ओके, now age appropriate होना चाहिए सबसे ज्यादा, तो सबसे ज्यादा क्या ठीक होना चाहिए, एज अप्रोप्रिएट। मैंने आपको बैट का एग्जांपल दिया कि अगर कोई छोटा बच्चा है उसको हम बड़ा बैट नहीं दे सकते खेलने के लिए, उसको पहले छोटे बैट से फंडामेंटल से स्पेशल के ऊपर जाना पड़ेगा, ठीक है। तो वीडियो में क्लियरली एक्सप्लेन किया था मैंने, तो यहाँ पे क्या होगा, एज अप्रोप्रिएट होना चाहिए। ओके, now next देखते हैं, हम्म, agenda for parent teacher meeting in the context of subject of physical education. जो पेरेंट्स टीचर मीटिंग होती है उसका क्या एजेंडा होता है, ठीक है, किस पर्पस के लिए पेरेंट्स टीचर मीटिंग होती है, आप जल्दी बताइए फटाफट से, कौन का कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है। Student awareness about the PE programme in the school, student की अवेयरनेस के लिए बिल्कुल गलत, स्टूडेंट की अवेयरनेस के अवेयरनेस के लिए नहीं होती। मैनेजमेंट अवेयरनेस, अवेयरनेस का मतलब क्या, जागरूकता, क्या स्टूडेंट को जागरूक करना है हमें, बिल्कुल गलत। हमें तो पेरेंट्स टीचर मीटिंग करवानी है तो पेरेंट्स को जागरूक करना है ना भाई आपके बच्चे के बारे में कि ये ये काम कर रहा है, है ना। Development of student teacher relationship बिल्कुल गलत। The answer is A, that is parents awareness, parents की अवेयरनेस बढ़ानी है हमें। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए, the aim of physical education is to offer all students an opportunity. Physical education का जो एम है वो क्या होता है, सबसे पहली बात enhance their physical wellbeing, win medals at competition, enhance only physical fitness, work for the society. जो physical education है, ठीक है, वो किस किसके लिए होता है, सबसे पहली बात answer is A, enhance their physical wellbeing. अगर कोई बंदा फिजिकली फिट है, फिजिकली वेलबींग है, तो वो ये तीनों काम नीचे वाले अपने आप कर लेगा, है ना, अपने आप सारी चीजें हो जाएंगी। तो answer is A. Okay, next देखो, which training is appropriate for student of early years. जो कौन सी ट्रेनिंग है इसमें जो अर्ली ईयर्स जो बच्चे होते हैं उनके लिए सबसे पहली बात कौन सी ट्रेनिंग है, which training is appropriate for student for early years. The answer is aerobic, सांस की प्रैक्टिस करवाएं उसको, एनारोबिक स्ट्रेंथ सबसे पहले तो उसको बैलेंस, जब एक छोटा बच्चा चलना सीखता है तो सबसे पहले क्या करता है भाई, वो सबसे पहले क्या करता है, सात साल से नीचे का पहले तो उसको बैलेंस करवाते हैं, है ना। स्टूडेंट की जो अर्ली एज है उसमें सबसे पहले क्या करवाते हैं भाई, बैलेंसिंग करवाते हैं, है ना। जैसे लेट से उसको आ, किसी एक पतले से आ, फट्टे के ऊपर चलना है तो सबसे पहले क्या करना है, उसमें उसकी सांस की प्रैक्टिस कराएंगे क्या, नहीं, सबसे पहले उसमें क्या होगा, उसकी बैलेंसिंग होगी। ओके, नेक्स्ट देखो, free play is to, free play किस चीज के लिए होता है, फन के लिए, लर्न के लिए, विन के लिए, लूज के लिए। जल्दी से बताइए किस चीज के लिए होता है फिर FREE PLAY. FREE PLAY किस चीज के लिए होता है यार, FREE PLAY होता है फन के लिए। विन और लूज के लिए क्या होता है, स्पोर्ट्स।
है ना, वहां पे क्या है, स्पोर्ट्स है। स्पोर्ट्स में क्या होगा, कॉम्पिटिशन है बेसिकली। तो यहाँ पे क्या है, FREE PLAY is fun के लिए होता है। मैंने बताया था आपको यूनिट के अंदर, वीडियो के अंदर कि जो FREE PLAY है वो फन के लिए है। ओके, नेक्स्ट देखो, तो ये जो क्वेश्चंस है ना सारे, वो हमारी वीडियोस मतलब उन, उन वीडियोस से ही हैं, उससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जा रहा है यार एक्चुअल में। इसलिए मैंने आपको पहले ही क्लियरली बोला था कि पहले वीडियोस देखो, उसके बाद ये क्वेश्चन आपको बच्चों जैसे लगेंगे। Which of this is not possible to do FREE PLAY session? Which of this is not possible to do in FREE PLAY session? FREE PLAY session में हम कौन सी चीज नहीं कर सकते? क्या हम इंप्रूव कम्युनिकेशन कर सकते हैं FREE PLAY में? जल्दी बताइए, कर सकते हैं भाई, नॉर्मल सी बात है। FREE PLAY होता क्या है? FREE PLAY क्या है? बिना कोई रूल, कुछ रूल नहीं है लेकिन खेलना है, है ना, फन के लिए। उसमें क्या इंप्रूव कम्युनिकेशन हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। उसके बाद access and give report card, क्या हम उसमें रिपोर्ट कार्ड दे सकते हैं? रिपोर्ट कार्ड कहां से आएगा? रिपोर्ट कार्ड तो पेरेंट टीचर मीटिंग में होता है। तो आंसर इज बी, हम बी को option, okay, promote sense of sportsmanship ये कर सकते हैं, एनकरेज क्रिएटिविटी बिल्कुल सही, ये भी कर सकते हैं। तो क्या नहीं कर सकते हम इसमें? नहीं कर सकते, ऑप्शन नंबर बी को नहीं कर सकते, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखते हैं, सिक्स्थ क्वेश्चन देखो यहाँ पे, equipment requires, equipment required for training of jumping, hopping, waist rotation, ठीक है, for early years of children is. देखो जंपिंग, जंप करने के लिए hula hoop, LED parachute, saucer cone, saucer cone हो सकता है जंप करने के लिए, है ना। उसके बाद देखो हॉपिंग, तो बहुत सारे लोगों को हॉपिंग नहीं पता होगा, है ना। हॉपिंग क्या होता है मैं बता देता हूं, देखो एग्जाम्पल देके बताएंगे बिल्कुल, ठीक है। हॉपिंग देखो क्या होता है, हाँ गया। हॉपिंग क्या है? जंपिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, यस, ठीक है, जंपिंग के लिए हम हॉपिंग को यूज कर सकते हैं, बिल्कुल सही। तो अब देखो यहाँ पे होने क्या वाला है, कंफ्यूजन कैसे पैदा हो रही है। देखो सॉसर कोन जंपिंग के लिए हो सकता है, हो सकता है, ठीक है। उसके बाद हॉपिंग हो सकता है, मतलब, अ, हॉपिंग जो है सॉसर कौन से कर सकते हैं, कर सकते हैं। वेस्ट रोटेशन, अब यहाँ पे ये है, इसने डिफरेंशिएट कर दिया। कमर में जो रोटेशन होता है वो किसके लिए होता है भैया? वो होता है हुला हुप के लिए। तो आंसर इज हुला हुप। तो हुला हुप से हम तीनों काम कर सकते हैं, जंपिंग भी कर सकते हैं, हॉपिंग भी कर सकते हैं और वेस्ट रोटेशन भी कर सकते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट देखो, हम्म, answer any five out of the given questions. अब कोई भी पांच जो क्वेश्चंस हैं हमें वो करने हैं, ठीक है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो देखो सबसे पहले इस क्वेश्चन को रीड करो कि भाई क्या है क्या नहीं है, ठीक है। In most school the daily begins with the morning assembly, इसको रीड करना आप, ठीक है। ये एक ऐसा क्वेश्चन एक आउट ऑफ द बॉक्स आपके पेपर में मिलेगा आपको, ठीक है, वो आपको नहीं पता होगा।
ठीक है, द आंसर इज, इसका मैं आंसर आपको बता देता हूं कि जो मोस्ट ऑफ द स्कूल्स हैं वो असेंबली करेंगे, ठीक है, when the entire school gathers to do things together. तो ये सारी सारी जो प्लानिंग है ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 में, ठीक है। The answer is C, national curriculum framework 2005, ध्यान रखना इसका। Okay, this time can be use for reading the headline of morning newspaper. तो ये पूरा असेंबली का प्रोसीजर दिया हुआ है। ये कहां कब डिसाइड हुआ था? ये 2005 में डिसाइड हुआ था कि ऐसे ऐसे असेंबली होनी चाहिए, ठीक है, और ऐसे सारी चीजें आ, स्कूल में बच्चों के लिए करवानी है सुबह, ठीक है। सेम वही टाइम भी कहाँ कब डिसाइड हुआ? यही 2005 के अंदर। जो असेंबली का जो टाइम होता है 15 टू 20 मिनट्स कहाँ पे डिसाइड हुआ? वो इस, इसी के अंदर डिसाइड हुआ था। ओके, नाउ नेक्स्ट देखो, which of this equipment is not appropriate for catching and throwing? कौन सा कैचिंग और थ्रोइंग के लिए अप्रोप्रिएट नहीं है? कैचिंग एंड थ्रोइंग के लिए कौन सा अप्रोप्रिएट नहीं है? बीन बैग, स्कार्फ, रे बैटन और फुटबॉल। भाई बीन बैग कौन सा होता है? बिल्कुल कर सकते हैं, स्कार्फ भी कर सकते हैं। रिले बैटन, अब ये रिले बैटन को नहीं कर सकते हम, ठीक है। आपकी सेक ऑफ उसके लिए बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा कि रिले बैटन होता क्या है, मैं बता देता हूं क्या होता है। देखो रिले बैटन, ठीक है, देखिए रिले बैटन क्या है, क्या ये थ्रोइंग के लिए होता है? Which of this equipment is not catching and throwing? भाई रिले बैटन को तो सब पकड़ के दौड़ते हैं, देखा है आपने जब रेस होती है, देखो यहाँ पे जब रेस होती है तो इसको पकड़ के ये दौड़ रहे हैं, है ना, तो ये क्या फेंकने के लिए होता है? जी नहीं, ये तो पकड़ के दौड़ने के लिए होता है, तो इसको हम फेंकेंगे नहीं। ओके, ऑलराइट, नाउ आगे देखो, free play is form of recreation. जो FREE PLAY होता है वो क्या होता है? It is a form of recreation. Free play is a form of recreation in which it is necessary to have. Free play is a form of recreation. जो FREE PLAY है, अब रिक्रिएशन क्या होता है मैंने आपको बताया था। रिक्रिएशन क्या होता है? एक बेसिकली एक टाइप से फन है जो क्रिएटिविटी करके किया जाता है, है ना, उसमें एक्सप्लेन है पूरा यूनिट के अंदर। ओके, तो यहां पे देखो the answer will be free play is a form of recreation which is necessary to have. Rules नहीं, पार्टिसिपेंट्स होना जरूरी है। देखो जरूरी तो सारी चीज है, लेकिन हमें क्वेश्चन के हिसाब से बताना है, ठीक है। पार्टिसिपेशन होना बहुत जरूरी है, अगर पार्टिसिपेशन नहीं होगा तो FREE PLAY कैसे होगा भाई? FREE PLAY किसकी वजह से होता है? पार्टिसिपेंट्स की वजह से ही होता है, है ना। तो फिर क्या होगा भाई यहाँ पे, अगर पार्टिसिपेंट्स नहीं है तो रिक्रिएशन नहीं हो पाएगा, FREE PLAY नहीं हो पाएगा, फन नहीं हो पाएगा, है ना। ओके, नेक्स्ट देखो, which of these is not disadvantages of excess, which of these is not disadvantage of excess uses of FREE PLAY। इनमें से कौन सा एक ऐसा डिसएडवांटेज नहीं है excess use of FREE PLAY का? सबसे पहली बात, मे डेवलप रॉन्ग टेक्निक। अगर हम FREE PLAY ज्यादा दिन तक करेंगे तो रॉन्ग टेक्निक डेवलप हो सकती है, बिल्कुल सही बात है, डेवलप हो सकती है भाई। प्रोग्रेस can not be tracked, बिल्कुल सही बात है, FREE PLAY में प्रोग्रेस ट्रैक होती ही नहीं है, है ना, बताया था मैंने आपको। Student assessment can not be done, student की जो असेसमेंट है वो नहीं हो सकती, बिल्कुल सही बात है, नहीं हो सकती। प्रमोट सेंस ऑफ ओनरशिप, क्या ये सेंस ऑफ ओनरशिप को प्रमोट करता है? हाँ, क्या ये सेंस ऑफ ओनरशिप को प्रमोट करता है? बिल्कुल गलत चीज है ये, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये एक डिसएडवांटेज नहीं, देखो क्वेश्चन क्या पूछा है, ये डिसएडवांटेज नहीं होनी चाहिए, है ना। तो ये डिसएडवांटेज हो सकती है, ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है। तो सेंस ऑफ ओनरशिप को प्रमोट करना नहीं करना, तो ये एक डिसएडवांटेज नहीं है आपकी, है ना। डिसएडवांटेज का मतलब कौन कौन सी चीजें गलत हो जाएँगी, ये गलत नहीं होगी। Promote sense of ownership, okay, sense of ownership मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना, ओके। नेक्स्ट देखिए, PHYSICAL ACTIVITY FACILITATOR job is, जो PHYSICAL ACTIVITY FACILITATOR होता है उसकी क्या जॉब होती है? एक नॉर्मल सा क्वेश्चन है, जो PHYSICAL ACTIVITY FACILITATOR है उसकी क्या जॉब है, ओके। देखिए, टीच स्टूडेंट्स, बच्चों को पढ़ाना, ओके। एंगेज कोलीग्स, अपने कोलीग्स को एंगेज करना, okay. Next is engage parent and community, parents और कम्युनिटी को एंगेज करना, okay. Which of these are correct, कौन सा सही है? बच्चों को पढ़ाना हो सकता है, बिल्कुल सही हो सकता है। उसके बाद एंगेज कोलीग्स हो सकता है, एंगेज पेरेंट एंड कम्युनिटी बिल्कुल सही, हमने देखा था वीडियो में, ये भी हो सकता है। तो answer is 4, all of above is possible, okay. सारी की सारी जो चीज है वो पॉसिबल है इसमें। नेक्स्ट, अगला देखिए, हम्म, used in team game as jersey to differentiation the opponent, used in team game as jersey as team game as jersey to differentiation the opponent. देखो सबसे पहली बात, टीम गेम जब होता है उसमें आपने देखा होगा ओपोनेंट का ड्रेस अलग होता है और दूसरी टीम का ड्रेस अलग होता है। जैसे इंडिया की ड्रेस क्या है, ब्लू कलर की है, ठीक है। अगर वहीं पे कोई ऑस्ट्रेलिया की आ जाए या कोई दूसरी टीम आ जाए, उनकी ड्रेस अलग दूसरी कलर की होगी, है ना। तो वो होता क्या है, वो क्या यूज होता है, वो होता है बिब। बिब क्या होता है, बिब क्या होता है भाई, बिब आपका टी, आ, देखो टी शर्ट के ऊपर होता है, ठीक है। अब ये बिब है क्या, देखो मैं आपको दिखा देता हूँ बिब क्या होता है। देखिए बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आएगा, बिब इन स्पोर्ट्स। देखिए This is the bib, मतलब आपकी जो ड्रेस की ड्रेस कोड है बेसिकली, उसी को हम क्या बोलते हैं, बिब बोलते हैं, है ना। जो आपको जो ड्रेस कोड है उसी को क्या बोलेंगे, बिब। अब यहाँ पे एक नंबर भी होता है इसके ऊपर, जैसे हर प्लेयर का एक नंबर देखा होगा उन्हें, फाइव नंबर, सात, सात नंबर जैसे धोनी का है, है ना। तो ऐसे नंबर भी होता है इस बिब के ऊपर, क्या होता है, एक नंबर भी लिखा होता है, है ना। तो ये क्या है आपका ड्रेस कोड होता है अलग, जो ओपोनेंट टीम से आपको अलग करता है। ओके, तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी, मैं जो एमसीक्यू है उनको यहीं पे रखता हूं, ठीक है। अगले पार्ट में मैं आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, और ये सब्जेक्टिव क्वेश्चंस अगर आपको आ, मतलब इन द सेंस की बहुत अच्छे लगेंगे एक टाइप से, क्योंकि और लेकिन मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा, उससे पहले ना आप पहले सारे videos देख लो, तब आपको जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है ये बिल्कुल एकदम आसान बच्चों की तरह लगेंगे, ठीक है। I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो यार, और सब्जेक्टिव क्वेश्चन अपलोड कर दूंगा, तो उसके लिए stay updated and please share the channel. Thank you so much.